और यहाँ देखिए मेरे कान्हा जी आज कितने सुंदर लग रहे हैं, बहुत ही सुंदर लग रहे हैं आज तो। देखिए ये ड्रेस ना इनके ऊपर खिली है बहुत ज्यादा, ये देखिए ऐसा लग रहा है जैसे मोर पंखों के बीच में बैठ गए हो, है ना ईशा? ये कितने सुंदर लग रहे हैं,
वैसे ही डिजाइन बना रखा है।
बिल्कुल ऐसे ही कलर भी ऐसा ही है जैसे मोर के पंख हो, ऐसे सेम, कितने सुंदर लग रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। Welcome to my new vlog. और सुबह के बज गए साढ़े दस और सुबह का जो हमारा काम है सारा हो गया, साफ सफाई भी, नाश्ता वगैरह भी सब कुछ हो गया। और आज मिस्त्री जी नहीं आए, बस किचन का काम तो कल ही कंप्लीट हो गया था, आपको बता दूं। और अब मुझे इसमें लगाना है सारा सामान जो ऊपर रखा है। आज भी मैंने नाश्ता ऊपर ही बनाया था क्योंकि रात बहुत देर हो गई थी हमें करते हुए, थक भी गए थे, तो इस वजह से फिर रात नहीं हमने मतलब सामान नीचे उतारा था, अब उतारेंगे। और सफाई तो मैंने कल कर ही दी थी पूरे किचन की। और यहाँ बर्तन वगैरह भी आज के धुल गए, आंटी धो के चली गई। अब मैं बस जो ऊपर हमारा सामान रखा है वो लाती हूँ उठा के, इनको भी बोलती हूँ एक एक दो दो चक्कर ये लगा देंगे, तो फिर लगा तो मैं आराम से दूंगी, थोड़ा थोड़ा करके सारा लगा दूंगी अलमारी में। कैसे कैसे करूंगी देखो, टाइम तो अभी सेटिंग करने में लगेगा ही, क्योंकि ऐसा लगता है कि आज ये यहाँ पे रख दो, कल ये लगेगा कि यहाँ पे गलत रखा यहाँ पे रख दो, तो सेटिंग तो खैर धीरे धीरे बनेगी, लेकिन फिर भी अब मैं जितना भी हो सकेगा मेरे से मैं सारा सेट करूंगी सामान। तो बस अब लेके आती हूँ, उनको बोलती हूँ कि सामान रखवा दो, देखती हूँ क्या बोल लगे। अभी दोनों ऑफिस में लगे हुए हैं। सामान रखवा दो वो रसोई का,
क्या?
सामान रखवा दो रसोई का, दो दो तो दो चक्कर लगा दो बस दोनों भाई, फिर मैं लगाओ जाऊंगी आराम से। हो है क्या टाइम अभी?
चलो आ
अगर टाइम हो तो देख लो, नहीं तो फिर थोड़ी देर में आ जाइए। तो जी चलती हूँ मैं भी ऊपर, दिखाती हूँ आपको। सामान की भी सफाई मैंने कल कर दी थी, आपने देखा होगा पहली वीडियो में। ये देखिए पूरा साफ करके धरा है। और यहाँ मैंने अब किचन की क्लीनिंग भी कर दी क्योंकि खाना बनाया था ना यहीं पे ही। और ये डब्बे वगैरह सब साफ है, बस मुझे लगाना है सारा सामान नीचे ले जाके। और देखिए बाबूजी भी आ गए हैं। और कैसी तबीयत है आपकी? इसको ना दो तीन दिन से फीवर हो रहा था बहुत ज्यादा और मुंह में छाले पड़े हुए थे, तो ये इसकी तबीयत बहुत खराब थी। आज तो ये दो दिन बाद आया यहाँ पे, है ना कृष्णा? कैसी है वो आपकी तबीयत? ठीक है। और वो दूसरी है ईशु देवी, आज ईशु देवी भी स्कूल नहीं गई क्योंकि इसकी तबीयत भी डाउन थी आज, इसको आज भेजी नहीं, कल वहां पे इसको फीवर हो गया था, रात भी इसके सर में दर्द हुआ, तो इस वजह से मैं कहा आज रेस्ट कर लेगी और फिर कल जाएगी। है अब वो पढ़ाई कर रही है अपनी क्योंकि इसके भी पेपर है मंडे से, है ना ईशु? फटाफट पढ़ लो।
आप भी पढ़ोगे क्या कृष्णा बाबू? क्यों? चलो अच्छा आप आ जाओ मेरे साथ काम करवाना, ठीक है? हाँ काम तो ये करवा देगा, बस स्कूल में ना भेजो इसे।
मैं तो ये मेरी तो छुट्टी भी हो गई।
हाँ तेरी तो रोज छुट्टी रहे स्कूल जा किस दिन और तू रोज दो दिन जावे, दो दिन तेरी छुट्टी रहे।
मैं तो
हाँ सामान रखवा चल, ठीक है।
मान
पापा को बुला लो उनको, पापा चलो सामान रखेंगे। हाँ
पापा
ठीक है।
यहाँ बस रखने लगे हैं सामान और मैं इनको पौड़ियों पे पकड़ा रही हूँ सामान और ये बस नीचे से नीचे ले रहे हैं क्योंकि बार बार ऊपर आना और मैं ऐसे ही जैसे मुझे मतलब देना है, जैसे पहले बड़ा बड़ा दे दिया, फिर जो छोटा सामान है वो मैंने परात में रख के दे दिया क्योंकि एक एक दो दो डिब्बे तो लेके नहीं जाए जाएंगे, काफ़ी चक्कर लग जाएंगे। तो मैं यहाँ पे बस जिन्ने पे रखती रही सारा सामान और ये दोनों भाई ले जाते रहे और कृष्णा और ईशू भी लगे हुए हैं, वे भी पूरी मेहनत कर रहे सारा सामान रखवाने में। तो बस सभी मिलजुल के लगे हुए हैं सामान नीचे उतारने में। और देखिए सारा सामान आ गया है किचन में, देखिए कितना सारा सामान है। तो अब बस देखने लगी हूँ, पहले तो यही सोच रही कि क्या कहाँ रखना। इसमें पहले मैंने ईशू ने रख दिया है काफ़ी सारा सामान, वो कल शाम के टाइम ही ले आई थी काफ़ी सारे ऊपर से डब्बे उतार के, तो उसने लगा दिए थे। उसे लग रहा था कि मम्मा मैं करूँगी रसोई सेट, तो यहाँ उसने करी है। तो बस अब मैं भी देख रही हूँ कि कहाँ क्या लगाना है सामान, वही सोच रही हूँ कैसे कैसे सही रहेगा। कुछ सामान ऐसा होता है ना जैसा मुझे ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगा तो वो मैं सोच रही कि इस वाले बॉक्स में रख लूँ, मतलब जो क्या बोलते हैं ऐसा कबर्ड, और बाकी जो कम ज़रूरत होगा वो इधर वाले में रख लूँ। तो उसी हिसाब से सोच रही कि कैसे कैसे सेटिंग करूँ। काफ़ी टाइम लग गया, मैंने कई बार जार इधर से इधर रखे, इधर से इधर रखे कि ये इसमें ठीक रहेंगे, ये इसमें रहेंगे, लेकिन फिर भी जैसे भी करी सेटिंग वो तो बाद में चेंज होती रहेगी। जैसे भी मुझे लगेगा कि ये सामान मुझे ज़्यादा चाहिएगा उसको मैं सामने वाली अलमारी में ही रख लूँगी, जो सामने रैक है उसमें। और बस ऊपर वाला तो लगा दिया है सारा सामान, और नीचे वाले में तो जो बड़ा बड़ा सामान है वो सारा आ जाएगा, जैसा आटा वगैरह और दाल चीनी के डब्बे सारे ही वो लगा दूँगी जो पहले थे, क्योंकि ये ऊपर तो आएंगे नहीं, भारी सामान है बहुत और बड़े भी हैं। तो ऊपर वाली जो अलमीरा है अब उसमें जैसा पहले तो स्लेब पे आ जाता था सामान, लेकिन अब वो छोटी होगी ना, उसमें फिटिंग हुई अंदर की साइड, उसमें लकड़ी लगी, स्लेब ना तुड़वाने की वजह से लगाई, क्योंकि फिर जो अलमारी है इनकी, फिर वो चढ़ानी थी ना इस वजह से। तो यहाँ बस जो नीचे का सामान है वो मैंने नीचे ही रख दिया और बाकी जो छोटा छोटा इसमें एक वाली, एक जो साइड वाली अलमीरा है उसमें रख दिया। तो सारा सामान लगा दिया है, सेटिंग कर दी। अब बस कर दूंगी किचन की सफाई, पोछा लगा, स्लेब साफ कर दूंगी और झाड़ू लगा दूंगी।
तो देखिए जी, मैंने किचन कर दिया है बिल्कुल सेट। जो भी किचन का सामान था वो सारा लगा दिया और रह गया है बस गैस। गैस अभी ये लेके आएंगे क्योंकि ये बोल रहे थे कि सामान पहले सारा लगा ले जब गैस रखेंगे, तो गैस तो यहीं रखी जाएगी। और मैं दिखा देती हूँ आपको क्या सामान मैंने कैसे रखा है। तो फर्स्ट रैक हमारी ये है, इसमें तो मैंने देखे ये डब्बे लगा दिए जो राशन वाले दाल वगैरह के। थोड़ा सा ऊंचा पड़ गया ये, लेकिन जब निकालने पड़ेंगे सारे ही निकालने पड़ेंगे, तो खैर कोई बात नहीं, देख लेंगे जैसे भी। और इधर मैंने रख दिया फॉइल पेपर और ये टिश्यू पेपर, जो कि हमारी मतलब डेली यूज के सामान है रोज के, वो मैंने इसमें रख दिए राशन के सारे डब्बे। तो और दूसरे वाली ये है साइड में, इसमें भी मैंने मतलब ज्यादातर यूज वाले ही रखे। पीछे मैंने वो जो छोटी डब्बी थी ना कांच की, वो सारी रख दी, जिसमें छोटे छोटे मसाले मतलब थोड़े थोड़े मसाले थे, वो तो कभी कभी जरूरत पड़ते हैं। और सामने मैंने इसमें रखा है चीनी, खांड और चाय की पत्ती। और आप बोल रहे थे ना कि खांड और चीनी एक ही होती है, ऐसा नहीं है। तो मैं आपको आज ये भी बता देती हूँ कि खांड कौन सी है और चीनी कौन सी। ये देखिए, ये है चीनी। चीनी तो आपको पता ही है, ये दानों वाली होती है, मोटे मोटे दाने होते हैं जिसके वो। और ये है देखिए खांड। और चीनी और खांड में कलर में भी बहुत ज्यादा फर्क होता है। चीनी व्हाइट होती है लेकिन ये थोड़ी सी ब्राउन सी होती है, और ये बूरे की तरह थोड़ी पतली होती है चीनी से, बारीक बारीक। ये नहीं है कि ये मतलब ना तो बूरे जितनी है बारीक होती है और ना चीनी जितनी मोटी होती, ये बीच की होती है। तो ये खांड होती है। और ये चीनी मतलब चीनी नुकसान देती है लेकिन खांड नहीं देती, इसलिए हम खांड ही ज्यादा खाते हैं। तो ये खांड है और ये है चीनी। कलर में भी आप देख सकते हैं बहुत ज्यादा डिफरेंस है, और टेस्ट में भी, खाने में भी। इसे खाने में ऐसा जैसा चावल के साथ भी खा सकते हैं या फिर जैसा दूध चाय वगैरह बनाते हैं उससे भी इससे बना सकते हैं, और अच्छी लगती है ये भी खाने में। तो ये जरूर खाएं, चीनी से ज्यादा बेस्ट है ये, क्या बोलते हैं इसको, खांड। खांड बेस्ट अच्छी होती है, ये नुकसान नहीं देती। यहाँ तो देखिए ये सेट कर दिया, इसमें मैंने ये ज्यादातर यूज करने वाले रख दिए डब्बे, जो मतलब ये राइट साइड भी पड़ेगा गैस के और यूज होने वाले निकल जाएंगे। और ये मैंने बोर्नवीटे का डब्बा रख दिया यहाँ पे, तो ये तो रख दिए। और इस वाले में मैंने रखे हैं जो कभी कभी यूज होते हैं, जिसमें मतलब एक्स्ट्रा सामान है जो वो वाला, ये मैंने साइड में लगा दिया। इसमें कभी जो भी जरूरत पड़ेगी मैं निकाल लूंगी।
ये वाला सामान ऐसा है जैसा कभी कभी यूज होता है। और इस वाले में मैंने रख दिए कप, गिलास और ट्रे। अभी जितने बाहर थे मेरे पास सिर्फ वही लगाए मैंने, बाकी मेरा जो ये क्रॉकरी वगैरह का या कांच का सामान है बेड में रखा, वो जब मैं निकालूंगी तभी लगाऊंगी, अभी नहीं लगाऊंगी। थोड़ी सी और सेटिंग सी हो जाएगी घर की तब जाके लगाऊंगी। तो इसमें मैंने सारा ये सामान लगा दिया। और इस वाले में रखा है मैंने ये जैसा मिक्सी के जार, लंच बॉक्स वगैरह, और ये कद्दूकस, बच्चों की बोतल, लंच बॉक्स बच्चों के, ये सारा सामान रख दिया जो मुझे जरूरत पड़ता रहता है, ये वाला। तो इसमें ये लगा दिया सारा सामान। तो अभी तो देखो मैंने टेम्परेरी सेटिंग करी है, मैं ये नहीं कहती बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि धीरे धीरे मैंने पहले ही बताया था कि धीरे धीरे ही होगी सारी सेटिंग। और अब ये फर्स्ट वाली रैक जो नीचे वाली है, इसमें मैंने साइड में रखा है आटा, और जो रोटी बनाने का सामान है, तवा, चिमटा, चकला और बेलन, ये सारी चीज रख दी देखिए। और बीच में मैंने ये पहले आलू और प्याज दूसरे वाली रैक में रखे थे ना, तो अब ये वाली खाली होगी। और वो जो दूसरे वाली स्टील की है वैसे तो वो, लेकिन वो इसके अंदर नहीं आती अलमीरा के, पहले से ही नहीं आती वो। और ये वाले मैंने ये खाली होगी थी रैक, इसमें कप रखे थे, तो ये सारे मैंने आलू प्याज वगैरह इसमें रख दिए। इधर रख दी मैंने मिक्सी, मिक्सी डब्बे में ही रख दी, जरूरत होगी तो निकाल लेंगे यहीं से ही। तो फर्स्ट रैक में ये सामान रख दिया। दूसरी वाली में देखिए, इसमें ये बाल्टी जो बड़े बड़े सामान है, चीनी, चावल, खांड, तो ये अचार वगैरह के डब्बे ये रख दिए। इधर इसमें आ जाएगा सिलेंडर, और सिलेंडर का अभी तक हमारा यहाँ पे वो नहीं है, मतलब इसमें वो होल होता है ना जो स्लेब में, वो नहीं है, वो करवाना पड़ेगा। देखते हैं कैसे करेंगे तो सिलेंडर आ जाएगा। तो यह सेकंड वाली रैक बन गई। और ये थर्ड वाली, थर्ड वाले में अभी मैंने ज्यादा सामान नहीं रखा, जो बर्तन थे एक्स्ट्रा सिर्फ वही रखे, और ये रख दिया। और बस कढ़ाई वगैरह, मतलब जो एक्स्ट्रा बर्तन है वो लगा दिए। तो ये थर्ड वाली, और ये तो वो है ही जो पाइप वाली है, इसमें तो मैंने ये टोकरा रख दिया खाली करके, ये वाला, इसमें स्पेस काफी आ गया यहाँ पे, तो यही रख दिया मैंने। और बर्तन सारे रैक में लगा दिए। फ्रिज भी मैंने साफ कर दिया था, देखिए बिल्कुल अच्छे से साफ कर दिया। ये सेब तो बेटा खराब हो रही है, इसे तो घेर दो। और ये सब्जी ली है, सब्जी मैंने रख दी है धो के, गाजर रख दी फ्रिज में ही, और गाजर है और ये धो दी, इनको भी फ्रिज में रख दूंगी। तो जी अभी तो मैंने इसी तरीके से सेटिंग करी है अपनी किचन की। आप भी कमेंट करके जरूर बताना कि कैसे कैसे मुझे करनी है। अगर आप कहोगे कि क्या चेंज करना तो मैं कर दूंगी। वैसे तो मैंने ज़्यादातर अपनी सुविधा के अनुसार ही रखा, जो जो चीज़ मुझे ज़्यादा ज़रूरत है वो मैंने इन दोनों रैक में ही रखी, और जो कम है वो इधर। तो वैसे भी आप बताना, क्योंकि मुझे अभी इतना आइडिया नहीं है इन सब सामान को रखने का, इस वजह से।
और एक और यहाँ पे देखिए ऑयल घी वगैरह मैंने सारे यहीं रख दिए, क्योंकि अगर ऊपर रखूंगी फिर इनसे चिकने हो जाएंगे। ये मैंने साइड में रख दिए, ये दिखते नहीं। और ये एक हैंगर भी लगवाया मैंने यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे टावल वगैरह टांगने में दिक्कत रहती थी। और ये कुकर के, कुकर का ढक्कन वगैरह सारी चीज उधर टोकरे पे ही रखने पड़ते थे, इस वजह से मैंने ये इधर लगवा दिया। ये इतना दिखने का भी नहीं साइड में, और सामान भी आराम से रखा जाएगा। तो ये सारी चीजें रख दी। बाकी आप बताना कैसे कैसे मुझे सेटिंग करनी, मैं इसी तरीके से करूंगी। और एक चीज और आपसे पूछनी थी, ये वाली जो फर्स्ट वाली हमारी रैक है ये कॉर्नर में आ गई, तो हम सोच रहे थे इसका मतलब आइडिया लेना चाहते हैं आपसे, आप बताओ कि क्या करना हमें। हाँ, इसका एक दिमाग में आ रहा कि हम इसका मंदिर बना लें, क्योंकि आप बोल रहे हैं ना कि मंदिर नहीं बनवाया आपने, मंदिर नहीं बनवा सकते, बनवा लो, बनवा तो लेंगे मंदिर, लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत है उसको कहाँ लगाएं, क्योंकि रूम में इतना स्पेस नहीं है कोई से में भी। और मंदिर थोड़ा जब बनवाते हैं तो बड़ा सही बनता है, फिर बेडरूम भी होता है, आप बोलो कि बेडरूम है वहां पे, तो इसीलिए हम कंफ्यूज है कि मंदिर बनवा तो लेंगे लेकिन रखेंगे कहाँ पे, ये सबसे बड़ी वो आ रही है हमारे सामने। हम सोच भी रहे हैं कि बनवा ले मंदिर, लेकिन यही है वो जो टेबल पे रखा वहां पे मंदिर, वो तो हमने रख ही रखा वहां पे, फिर आप बोलते हो कि ये बेडरूम है, या तो फिर हम जो मंदिर बनवाएंगे वहीं पे ही रखेंगे, और वहां इतना जगह नहीं है रखने की जो नीचे रख ले। टेबल तो फिर भी चलो ऊपर हो जाती है, और बेड के पास रखने में मंदिर थोड़ा सा दिक्कत ये होती है कि पैर वगैरह आते हैं नीचे की साइड, मंदिर तो नीचे ही रखा जाएगा इस वजह से। और आप भी कमेंट करके बताना कि ये ठीक है या नहीं, अगर हम इसमें अपनी मतलब जो मंदिर है इस वाली रैक में बना लें, ये जो बनी है अच्छी खासी बड़ी है ये, इसमें थोड़ा सा ऊपर तो हो जाएगी लेकिन फिर भी इसमें हो जाएगा मंदिर का, मतलब मंदिर अच्छा बन जाएगा इसमें। तो आप कमेंट करके बताना। बस मंदिर बनवाने की यही थोड़ी सी परेशानी आ रही कि कहाँ पे रखे हैं, जगह इतनी है नहीं प्रॉपर रखने के लिए। और पहले हमारे पास था भी मंदिर, तो फिर हमने हटा दिया। पहले किसी ने जैसा स्टार्टिंग में अभी लोग बनाते थे तो कमेंट करते थे कि मंदिर नहीं होना चाहिए घर में, ऐसा जब इंदू रहती थी यहाँ पे तो पहले से ही मंदिर था हमारे पास, है भी वो अभी रखा है, छोटा है वो लेकिन। और फिर हमने मूर्तियां ही बड़ी बड़ी ले ली तो ये तो अब आएगी नहीं उसमें। और बस यही सब बोल रहे थे कमेंट करके कि मंदिर नहीं होना चाहिए घर में, और मंदिर तो बाहर ही होता है, घर में तो ऐसे ही रख लो, मतलब फ्लैट पे ही रखनी चाहिए मूर्तियां, इसीलिए फिर हमने टेबल पर रखी थी। तो वही कंफ्यूजन रहता है, कभी कोई कुछ बोलता है कोई कुछ बोलता है, तो उसमें हम ना कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या करें, क्या सही है क्या गलत, ये तो देखो किसी को भी नहीं पता।
भगवान को ही पता है ये तो सब चीज़। लेकिन कई बार इन चीज़ों को सुनकर ना माइंड अपसेट हो जाता है कि कैसे क्या करें, पता नहीं चलता इस वजह से। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना, हमें मंदिर के बारे में हम डिसीजन ले नहीं पा रहे कि हमें क्या सही है, कहाँ करना कहाँ नहीं। आप उधर रखा तो उधर बेडरूम, बेड भी ज़रूरी, क्योंकि दो ही कमरे हमारे पास हैं, बेड भी डालेगा वहाँ पे। बाहर यहाँ पे सोफा आ जाता है, यहाँ पे भी जगह नहीं है बाहर मंदिर बनाने की, बिल्कुल भी कॉर्नर में एक साइड में रही ये वाली मंदिर, इधर टीवी वाली जगह जो है, इधर इसमें मतलब उल्टी दिशा बैठती है, दिशा नहीं होती इधर, तो वही पता नहीं चल रहा कि कैसा करना कैसा नहीं। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना। और किचन मेरी कैसी लगी ये भी आप कमेंट करके ज़रूर बताना, आपको पसंद आई मेरी सेटिंग करी हुई या नहीं आई, या फिर कैसे करनी चाहिए, वो सब आप ज़रूर बताना। तो बस अब मैं थोड़ी देर <laughs> रेस्ट करके, क्योंकि साढ़े बारह बज गए, फिर बनाऊंगी खाना। पहले इनको बोलती हूँ गैस रख देंगे यहाँ पे।